अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। पिछले सेशन में हमने Social Entrepreneurship की इकोनॉमिक थ्योरेटिकल बैकग्राउंड के हवाले से बात की। इस सेशन में हम Sociological Perspective का जायज़ा लेंगे with a special focus on social movements. अगर हम अब तक हमने जो मुख्तलिफ एग्जाम्पल्स और केस स्टडीज़ के ज़रिए से Social Entrepreneurship इनिशिएटिव्स पर बात की है उसका जायज़ा लें तो समझ आती है कि Social Entrepreneurship जो है वो तीन तरह के हो सकते हैं या तीन तरह के जो गुड्स एंड सर्विसेज हैं वो डिलीवर करते हैं। नंबर वन, सोशल एंटरप्रेन्योर्स जो हैं वो पैकेजेस ऑफ इनोवेशन डिलीवर करते हैं जो कि कॉमन प्रॉब्लम्स और नीड्स को एड्रेस करने के लिए चाहिए होते हैं। उसकी एग्ज़ाम्पल हम ग्रामीण बैंक की शक्ल में देख चुके हैं जिसने पॉवर्टी का एक कॉमन प्रॉब्लम जो है उसको एड्रेस करने के लिए एक इनोवेटिव पैकेज जिसको बहुत सारे लोग मैस लेवल पे यूज़ करते हैं माइक्रो फाइनेंसिंग के ज़रिए से वो दिया। दूसरे नंबर पर सोशल एंटरप्रेन्योर्स जो हैं वो लोकल मार्जिनलाइज्ड और वल्नरेबल ग्रुप्स की कैपेसिटी बिल्डिंग की कोशिश करते हैं अपनी एंटरप्रेन्योरियल एक्टिविटीज़ के ज़रिए से। इसकी एक एग्ज़ाम्पल जो है वो अमेज़ॉन कंजर्वेशन टीम की हम दे सकते हैं। यहाँ मैं अमेज़ॉन सोशल प्लेटफॉर्म की बात नहीं कर रही बल्कि अमेज़ॉन रेन फॉरेस्ट की बात कर रही हूँ। ये दुनिया के सबसे बड़े रेन फॉरेस्ट हैं जो नियर डिस्ट्रक्शन थे। एंटरप्रेन्योर्स ने लोकल लोगों को जो इंडिजिनस पॉपुलेशंस उन फॉरेस्ट में रहती हैं उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग करने की एक इनिशिएटिव लिया है जिसके ज़रिए से वो उन्हें ट्रेंड कर रहे हैं कि वो ख़ुद फॉरेस्ट को ना सिर्फ प्रोटेक्ट कर सकें, प्रिजर्व कर सकें, बल्कि उन्हें सस्टेनेबल बना सकें। तीसरा काम जो सोशल एंटरप्रेन्योर्स करते हैं वो लोगों को जो एग्जिस्टिंग स्टेटस को है या अब्यूसिव एलीट है उसके ख़िलाफ़ जमा करने का करते हैं, उसके ख़िलाफ़ उनको स्ट्रेंथन करते हैं। बज़ाहिर ये थोड़ा सा मुश्किल टास्क लगता है और Social Entrepreneurship के जो दायरा कार है उससे बाहर लगता है, लेकिन इसकी बहुत सारी मिसालें मौजूद हैं। मसलन self employed working women organisation India की जो है, औरतें जो कूड़े के ढेरों से कलेक्ट करती थी मटेरियल, जो घरों पे काम करती थी, रैग पिकर्स, इस तरह के छोटे छोटे काम करने वाली औरतें जो हैं वो लोकल ठेकेदारों, पुलिस और इस तरह के लोगों के हाथों एक्सप्लॉइट होती थीं। तो सोशल एंटरप्रेन्योर्स के ग्रुप्स ने उनको एम्पावर किया, उनको इकट्ठा किया कि वो अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकें, अपने राइट्स डिमांड कर सकें और अपने छोटे छोटे जो उनके काम हैं उनके ज़रिए से वो अर्न कर सकें। तो ये तीन काम हैं जो सोशल एंटरप्रेन्योर्स मुख्तलिफ़ किस्म के एंटरप्राइजेज़ के थ्रू मेनली करते हैं। अगर हम इन तीन कामों पर गौर करें तो एक्चुअली हमें Social Entrepreneurship और सोशल मूवमेंट्स में एक सिमिलैरिटी समझ आती है। जैसे मैंने ख़ास तौर पर आखिरी काम जो सोशल एंटरप्रेन्योर्स करते हैं, लोकल ग्रुप्स को, लोगों को स्टेटस को के ख़िलाफ़, अब्यूसिव एलीट के ख़िलाफ़ इकट्ठा करने का, वो काफ़ी ज़्यादा सोशल मूवमेंट्स के साथ रेजोनेट करता है। दरअसल ये तीनों काम ऐसे हैं जो सोशल मूवमेंट्स करती हैं in terms of sociological knowledge. तो सोशल एंटरप्रेन्योर्स और सोशल मूवमेंट्स जो हैं उनमें सिमिलैरिटीज़ देखी जा सकती हैं। सबसे पहले सोशल मूवमेंट्स के क्रिज्मेटिक लीडर्स और सोशल एंटरप्रेन्योर्स जो कि क्रिएटिव और इनोवेटिव लीडर्स होते हैं, दोनों ही इनोवेटिव तरीके इस्तेमाल करते हैं जो एग्जिस्टिंग सिचुएशंस हैं उनको बदलने के लिए, उन प्रॉब्लम्स को हल करने के लिए बहुत ही क्रिएटिव, बहुत ही इनोवेटिव मोड्स जो हैं इंटरवेंशन के वो यूज़ करते हैं। इस लिहाज से दोनों सिमिलर हैं। कैसे वो प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करते हैं, हम सब देखते हैं उन मसाइल को, उनमें रहते हैं, लेकिन कोई एक शख्स होता है जो उनके बारे में सोचता है और उनका कोई ऐसा हल ढूंढ लाता है जो कि सब लोगों के लिए एप्लीकेबल हो। दूसरी सिमिलैरिटी जो सोशल मूवमेंट्स और सोशल एंटरप्रेन्योर्स में नज़र आती है वो in terms of their output है। दोनों की जो आउटपुट है उसको महज किसी ऑर्गेनाइजेशन, किसी किसी बिजनेस की ग्रोथ की टर्म्स में मेजर नहीं किया जा सकता। लोग Social Entrepreneurship के हवाले से करते हैं कि इसने इतना प्रॉफिट अर्न किया या इतने लोगों को सोशल इम्पैक्ट इसका हुआ, लेकिन ये मेजरमेंट जो है ये एक तरह से Social Entrepreneurship का जो ब्रॉडर बेनिफिट है, वो जो सोशल चेंज है उसके साथ एक तरह से ज़्यादती है, एक अंडर एस्टिमेशन है उसके कंट्रीब्यूशन की। इसी तरह सोशल मूवमेंट्स हैं कि उनके लॉन्गर लास्टिंग के इम्पैक्ट्स होते हैं जो कई जनरेशन्स तक चलते हैं, तो उनका इम्पैक्ट भी एक वक्त में एक ऑर्गेनाइजेशन या एक मूवमेंट के हवाले से मेजर नहीं किया जा सकता।
अनलाइक इकोनॉमिक्स, जहाँ हमारे पास शुम्पीटर की थ्योरी मौजूद थी जिसको हमने Social Entrepreneurship के ऊपर अप्लाई कर दिया, सोशियोलॉजी में हमें सोशल मूवमेंट्स के अलावा इस तरह की कोई ख़ास स्पेसिफिक थ्योरी नहीं मिलती जिसे हम Social Entrepreneurship के ऊपर अप्लाई कर सकें। लेकिन हमारे पास लाइंस ऑफ डायरेक्शन जो हैं या लाइंस ऑफ आर्गूमेंट मौजूद हैं जिनसे उम्मीद की जा सकती है कि Social Entrepreneurship की थ्योरेटिकल डेवलपमेंट सोशियोलॉजी के हवाले से हो सकती है। उसमें एक लाइन ऑफ आर्गूमेंट जो है वो Social Entrepreneurship का प्रॉब्लम को फ्रेम करने का प्रोसेस है कि कैसे सोशल एंटरप्रेन्योर्स प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करते और फिर उसको ऐसे लफ्ज़ों में बयान करते हैं, इस तरह वायबल उसका सलूशन बनाते हैं एक ख़ास फ्रेम में कि लोगों को वो इम्प्लीमेंटेबल लगता है, लोगों को लगता है कि उसका फ़ायदा होगा और इन लोगों में पॉलिसी मेकर्स भी शामिल हैं, गवर्नमेंट्स भी शामिल हैं और आम आदमी जिसका मसला है वो भी शामिल है। इसी तरह एक और Sociological Perspective जो है वो सोशल एंटरप्रेन्योर्स जिस तरह से इनोवेटिवली रिसोर्सेज क्रिएट करते हैं और उसमें फाइनेंशियल और ह्यूमन रिसोर्सेज दोनों तरह के रिसोर्सेज शामिल हैं, उसका आ जाता है कि अगर इसको थोड़ा सा एक्सप्लोर किया जाए तो Social Entrepreneurship की सोशियोलॉजिकल थ्योरीज जो हैं वो फ्रेम की जा सकती हैं। सो बेसिकली Sociological Perspective जो Social Entrepreneurship का है वो ये एक्सप्लोर करता है और थ्योराइज करने की कोशिश कर रहा है कि सोशल एंटरप्रेन्योर्स अपने काम को लेजिटिमेसी कैसे देते हैं, उसको लोगों के लिए, मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स के लिए एक्सेप्टेबल कैसे बनाते हैं कि ये सोसाइटी के लिए एक कंट्रीब्यूशन है, यूज़फुल है। Thank you.